दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं कि lic of india किस तरह से बनी, यानी life insurance corporation of India का जो निर्माण है वो किस तरह से हुआ, साथ ही साथ सॉवरेन गारंटी क्या है और आपको lic of india से पॉलिसी लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो दोस्तों, ये सारी जानकारी मैं आपको डिटेल में बताऊं इससे पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो या आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना करा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकॉन पर भी क्लिक कर दें जिससे कि आपको हमारी सभी नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि lic of india किस तरह से बनी। तो दोस्तों, उन्नीस सौ छप्पन से पहले हमारे देश में बहुत सारी इंश्योरेंस कंपनी थी। कोई छोटी इंश्योरेंस कंपनी थी, कोई बड़ी इंश्योरेंस कंपनी थी, कोई देश की कंपनी थी, कोई विदेश की कंपनी थी। तो इस तरह देखा जाए तो पूरे भारत में अलग-अलग राज्य में कुल मिला के दो सौ चालीस इंश्योरेंस कंपनियां हुआ करती थीं। अब दोस्तों, ये जितनी भी इंश्योरेंस कंपनियां थीं ये लोगों का पैसा चुकाने में सक्षम नहीं थीं, यानी लोगों को भुगतान नहीं कर पा रही थी। किसी का क्लेम का अमाउंट, किसी का मैच्योरिटी का अमाउंट ये लोगों को नहीं दे पा रही थी। और इस तरह देखा जाए तो किसी न किसी कंपनी की कंप्लेंट आए दिन आया ही करती थी। और भारत को भी आज़ाद हुए उस समय कुछ ज़्यादा समय नहीं हुआ था। तो उन्नीस सौ छप्पन में जो वित्त मंत्री थे सी डी देशमुख जी, इन्होंने क्या करा, सभी कंपनियों का राष्ट्रीयकरण कर दिया। यानी जितनी भी इंश्योरेंस कंपनियां थीं उन सबको इकट्ठा करके आपस में मिला करके एक नई कंपनी का निर्माण किया जिसका नाम रखा गया lic of india. या दोस्तों, हम ये भी कह सकते हैं कि दो सौ चालीस बीमार इंश्योरेंस कंपनियों को मिला करके एक नई कंपनी का निर्माण किया गया जिसका नाम रखा गया lic of india, यानी life insurance corporation of India. अब दोस्तों, यदि देखा जाए तो ये जितनी भी इंश्योरेंस कंपनियां थी जिनको आपस में मिला करके lic of india का निर्माण किया गया था, ये जितनी भी कंपनियां थी सभी कंपनियां नुकसान वाली कंपनियां थी, यानी इनके पास किसी भी तरह का पैसा नहीं था। तो इन सबको मिला करके जब lic of india का निर्माण किया गया तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या करा, lic of india को पाँच करोड़ रुपए दिए। और ये पाँच करोड़ रुपए इसलिए दिए ताकि lic of india जितने भी ऑफिस है उन ऑफिसों के जो खर्चे हैं उसे अच्छे से मैनेज कर सकें। साथ ही साथ यदि किसी पॉलिसी होल्डर की कोई क्लेम का अमाउंट आ जाता है या मैच्योरिटी आ जाती है तो उसका जो भुगतान है lic of india बहुत ही आसानी से कर पाए। इसीलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उस समय उन्नीस सौ छप्पन में पाँच करोड़ रुपए दिए। और यदि आज के हिसाब से देखा जाए तो वो पाँच करोड़ रुपए पाँच सौ करोड़ रुपए हो जाते हैं। तो यदि बात की जाए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तो इसने lic of india को पाँच करोड़ रुपए दिए थे, वो भी उन्नीस सौ छप्पन में। अब दोस्तों, क्योंकि पुरानी जितनी भी इंश्योरेंस कंपनियां थीं वो लोगों का जो क्लेम है, जो मैच्योरिटी है, उसका अमाउंट का भुगतान नहीं कर पाई थी, तो लोगों का जो विश्वास था वो इंश्योरेंस कंपनी के ऊपर से उठ चुका था। तो कोई भी व्यक्ति lic of india में पॉलिसी नहीं कराना चाहता था।
तो उस समय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक गारंटी दी जिसे कहते हैं सॉवरेन गारंटी। और इस गारंटी के तहत क्या था कि जो भी व्यक्ति lic of india से पॉलिसी लेगा या जिस भी व्यक्ति ने पहले से पॉलिसी ले रखी है तो उसको एक गारंटी दी जाती है कि यदि lic of india किसी भी कारण से आपका जो पैसा है उसका भुगतान नहीं कर पाती है तो आपके पैसों का जो भुगतान है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया करेगी, वो भी बोनस के साथ, यानी जितना भी पेमेंट आपका बनता है वो पूरा पेमेंट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया देगी। तो दोस्तों यदि आप बात करें कि आपको lic of india से पॉलिसी लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि यदि आप इंश्योरेंस पॉलिसी लेना चाहते हैं तो आपको हमेशा lic of india से ही पॉलिसी लेना चाहिए, क्योंकि lic of india से यदि आप पॉलिसी लेते हैं तो आपकी पॉलिसी के ऊपर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक गारंटी देती है जिसे सॉवरेन गारंटी कहते हैं, यानी जो आपका पैसा है वो पूरी तरह से सुरक्षित रहता है। तो आपको हमेशा lic of india से ही इंश्योरेंस पॉलिसी लेना चाहिए। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि lic of india का जो निर्माण है वो किस तरह से हुआ अभी आप जान चुके हैं, साथ ही साथ सॉवरेन गारंटी क्या है आप इसका मतलब भी जान चुके हैं। तो दोस्तों इसी तरह की इंश्योरेंस से संबंधित वीडियो देखने के लिए, lic of india से संबंधित वीडियो देखने के लिए यदि आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना करा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकॉन पर भी क्लिक कर दें, जिससे कि आपको हमारी सभी नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।